Hello friend, welcome back to my YouTube channel. Friends, आज हम लोग औसत पढ़ेंगे, एकदम ही trick के माध्यम से बताऊंगा। आने वाले सब इंस्पेक्टर के एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले औसत। औसत तो आपने तो सुना होगा कि अधिकतर बताएंगे आंकड़ों का योग बटा आंकड़ों की संख्या, लेकिन मैं आपको अलग तरीके से बताऊंगा। तो सबसे पहले एक क्वेश्चन देख लेते हैं अपन। अगर आपसे बोल दिया जाए कि प्रथम, अगर आपसे बोल दिया जाए कि प्रथम प्रथम पांच सम संख्याओं का औसत, सम संख्या का औसत बताइए, औसत। तो आपको क्या करना है फ्रेंड्स, यही सम संख्या होगा क्या है, दो, चार, छः, आठ और दस, इसी को क्या कहते हैं, सम संख्या। लेकिन इसमें क्या करेंगे, इस, आप लोग ने अधिकतर सुना होगा आंकड़ों का योग बटा आंकड़ों की संख्या बोलेंगे, तो इसमें मैं वैसे नहीं बताऊंगा। इसमें एक चीज़ करना है, इसका क्या होगा, नंबर प्लस वन। इसका trick क्या है, ये trick को याद रख लीजिएगा, यानी एन प्लस वन, एन यानी होता है नंबर और प्लस वन, तो इसका आंसर आ जाएगा। देखिए एक सेकंड में, बस आपके काउंटिंग करने जितना है और उसका आंसर आ जाएगा। देखिए तो ये एक दो तीन चार पाँच, पाँच नंबर है ना, तो पाँच प्लस एक क्या हो गया, छः हो गया, बस बन गया। अब बोलेंगे सर, कई जन बोलते हैं कि सर गणित तो एकदम ही कठिन है। गणित कठिन नहीं है, आप बनाओगे तो सबसे सरल सब्जेक्ट गणित का है, बस बनाना आना चाहिए, ठीक है। तो अब इसमें बोलेंगे सर ये तो आप ऐसे ही बता दिया, आप इसको जोड़ लीजिएगा, जोड़ने के बाद क्या बोलते हैं, अगर भाग देंगे ना तो इतना ही आएगा, छः आएगा, ठीक है। मैं जैसे कम संख्या में जोड़ के बता देता हूँ आपको, ये दस, ये दस बीस और ये दस तीस, तो ये तीस हुआ। और, और इसका सूत्र होता है आंकड़ों का योग बटे आंकड़ों की संख्या, और कितनी संख्या, एक दो तीन चार पाँच, तो पाँच करेंगे तो कितना आ गया, छः आ गया आंसर, छः आया ना, इसमें भी छः आ गया। तो अपन ऐसे ही बनाएंगे, क्यों अपन क्या बोलते हैं इसको इतना लंबा करें, डायरेक्ट इसको लिख देना है। तो चलिए और क्वेश्चन देखते हैं, और क्वेश्चन देखते हैं औसत का, सम संख्या का, फिर मैं विषम का बताऊंगा, फिर क्या बोलते हैं अंतर वाले का बताऊंगा, सबको एकदम ही एक वीडियो में पूरा trick के माध्यम से बताऊंगा। तो चलिए, अगर आपको बोल दिया जाए कि प्रथम दस, प्रथम दस, इसमें हाँ एक चीज और मैं बता रहा हूं आपको, प्रथम दस सम संख्याओं का औसत क्या है, सम संख्या का औसत, का औसत। तो आपको इसमें लिखते नहीं रहना है फ्रेंड, कितना लिखोगे आप, यहां तक के दस तक के तो लिख दोगे, लेकिन सौ बोल दिया तो कहां से लिखोगे। इसमें कुछ नहीं करना, ये प्रथम दस दिया है ना, तो दस प्लस एक ग्यारह आ गया आंसर, दस प्लस एक ग्यारह आ गया, एकदम ही ईजी है, ऐसे ही बनेगा फ्रेंड्स। अगर यहां पर बोल दिया कि प्रथम सौ बोल दिया, मान लीजिए प्रथम सौ सम संख्या का औसत, तो अपने को क्या करना है, सौ प्लस एक यानी एक सौ एक आ जाएगा आंसर, ठीक है, एकदम ही ईजी है कि नहीं। चलिए इसमें एक ठो और क्वेश्चन बनाता हूं मैं आपको, एक और क्वेश्चन बोलता हूं।
इसमें बोला है, चलिए हाँ क्वेश्चन देखते हैं कि दो से लेकर अट्ठासी तक के सम संख्या, तो क्या है, दो से लेके अट्ठासी तक के सम सम संख्याओं का औसत, या सम मत लिखिए, दो से लेकर अट्ठासी तक के संख्याओं का औसत बताइए, संख्या का औसत, औसत, ठीक है। तो आप क्या करें, मैं आपको बता दिया था, देखिए इसमें दो से लेकर अट्ठासी तक की संख्या बोलेंगे तो कितनी संख्या है, तो इसमें टोटल कितनी है, चौवालीस संख्या है। कितनी, चौवालीस संख्या है ना, दो से लेके अट्ठासी तक के बोलेंगे तो कितनी संख्या है, चौवालीस संख्या है। चौवालीस प्लस एक पैंतालीस, आ गया आंसर। चौवालीस प्लस एक पैंतालीस आ गया आंसर। इसमें एक चीज आपको बस ध्यान देना है, इसमें एक चीज कि प्रथम जब बोलेगा तभी, यानी दो से बोलेगा तभी ये trick लागू होगा, नहीं तो नहीं होगा। अगर उसके आगे भी मैं बताऊंगा बस, लेकिन ये याद रखिएगा, दो से बोलेगा ना, प्रथम बोलेगा ना, प्रथम दस संख्या या प्रथम बीस संख्या, तभी ये trick लागू होगा। कौन सा, एन प्लस वन। तो ये एक trick हो गया। अब अपन दूसरा trick का देखते हैं, ये तो सम संख्या हो गया, अब विषम का तो बोलेंगे सर विषम भी बता दो। अरे मैं आपको सब बता दूंगा, मैं इतना गारंटी दे रहा हूं कि देखिए सब इंस्पेक्टर का 200 नंबर का पेपर है ना, दो सौ नंबर का पेपर होगा ना, उसमें अगर जिसको जीरो कुछ भी नहीं आता ना, वो सौ से ज़्यादा नंबर ले आएगा, मेरी गारंटी, अगर मेरा पूरा वीडियो देखेगा तो। ठीक है, चलिए अपन देखते हैं दूसरा। अब विषम संख्या, तो मान लीजिए प्रथम विषम संख्या बोल दिया, प्रथम पांच, पांच विषम संख्याओं का औसत, विषम संख्या का औसत बताइए, विषम संख्या का औसत। तो आपको क्या करना है फ्रेंड्स, कुछ नहीं करना है, पांच बस लिख देना आगे आंसर, बस एन बस लिख लेना, यानी टोटल नंबर जो है उसको लिख देना, यही trick है, टोटल नंबर लिख देना है, वही आंसर है। बोलोगे सर इतना सरल, हाँ इतना ही सरल है। और ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं, आप बोलोगे कि आ, ये ऐसे क्वेश्चन नहीं आएंगे, मैंने इसका सॉल्यूशन भी डाला है सब इंस्पेक्टर का, मैंने जिसको डिस्क्रिप्शन लिंक में दे दिया, जाके आप देख सकते हैं। हाँ फ्रेंड्स एक चीज़ और बता दे रहा हूँ, सब इंस्पेक्टर मैथ्स की मैथ्स और रीजनिंग की तैयारी करवा रहा हूँ मैं छत्तीसगढ़ की। अगर इसमें टेलीग्राम चैनल में जुड़ना चाहते हैं तो मैंने telegram link भी दे दिया, व्हाट्सअप का लिंक भी दे दिया, और ये व्हाट्सअप का नंबर भी है फ्रेंड्स। तो इसमें आप मेरे को मैसेज करके अपना नाम और एड्रेस बना के उससे जुड़ सकते हैं, ठीक है। तो चलिए इसका मैं आपको बता देता हूँ। प्रथम पांच विषम संख्या, तो कौन सी, एक, तीन, पाँच, सात और नौ, एक दो तीन चार पाँच, पाँच संख्या हो गई, नौ और एक दस, सात तीन दस और ये पच्चीस, पच्चीस हो गया। तो औसत बराबर होता है आंकड़ों का योग बटा आंकड़ों की संख्या, तो आंकड़ों का योग तो हो गया बटा आंकड़ों की संख्या कितनी हो गई, पच्चीस पाँच, आ गया आंसर पाँच। अब मान लो यहां पर दे दिया कि प्रथम दस प्रथम दस विषम संख्याओं का औसत बताओ, प्रथम दस विषम संख्या का औसत बताओ। आप कुछ मत करना, बस दस लिख देना, आ गया आंसर। कुछ भी नहीं करना है आपको, दस लिख देना, आ जाएगा आंसर, यही आपका आंसर होगा, ठीक है। प्रथम बीस बोलेगा तो बीस लिख देना, तीस बोले, प्रथम हजार विषम संख्या का बोलेगा, लेकिन कंडीशन क्या है कि प्रथम आना चाहिए या एक से दिया होगा, एक तीन पांच लगातार होना चाहिए, ठीक है। उस कंडीशन में ये रूल्स फॉलो होगा, ठीक है। तो मैंने आपको एकदम ही सिंपल trick से बताया है ये सब फ्रेंड्स, कि पहले एक बार रीजन कर रहा हूं, अगर सम संख्या दिया प्रथम सम संख्या का तो एन प्लस वन करना है, यानी टोटल नंबर, नंबर कहाँ होगा वो दिए रहेगा वहां नंबर, और यानी विषम संख्या दिया तो प्लस एन बस लिख देना है, आ जाएगा आंसर, ठीक है। अब अपन देखते हैं नेक्स्ट और क्वेश्चन में। अब ये तो सम और विषम का हो गया। अब मान लीजिए समान अंतर का जब देगा ना, समान अंतर, जैसे समान अंतर मान लीजिए कैसे समान अंतर, ये तीसरा trick है, जैसे पाँच, दस, पंद्रह, बीस और पच्चीस, तो ये दे दिया समान अंतर का, समझ जाइए। देखिए इसमें समान अंतर अपन कैसे निकालेंगे, ये देखिए पाँच दस, पाँच का अंतर है, फिर पंद्रह, पाँच का अंतर है, फिर पाँच का अंतर है, फिर पाँच का अंतर है, ठीक है। इस कंडीशन में अपने को कुछ नहीं करना है, इसमें करना है अंतिम संख्या प्लस प्रथम संख्या बटा दो, आ गया आपका औसत। इसका औसत ज्ञात करना है बोला तो, ठीक है। अंतिम संख्या प्लस प्रथम संख्या बटा दो, आ गया आंसर। तो अंतिम संख्या कितना है, अंतिम संख्या भैया पच्चीस, प्रथम संख्या भैया पाँच है और दो कर दिए तो ये कितना हो गया तीस और दो पंद्रह, आ गया आपका आंसर। इन सबको भी जोड़ेंगे ना तो जोड़ के करके देख लेते देखना है ना। तो ये हो गया पच्चीस पच्चीस पचास हो गया, और पचास और पचहत्तर हो गया। अब पचहत्तर को अपन पाँच से भाग देंगे तो पंद्रह आएगा, हो गया क्लियर। तो जब समान अंतर होगा ना तो ये रूल्स लागू होगा, अंतिम संख्या प्रथम संख्या बटा दो, इसमें सब में वैसे ही रूल्स लागू होगा जैसे समान अंतर में। और मैं आपको बता देता हूँ समान अंतर के क्वेश्चन, क्योंकि इससे ज़्यादा समान अंतर वाले ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे आपको क्वेश्चन बता देता हूँ मैं कि एक समान संख्या, ठीक है, तो ये समान अंतर वाले क्वेश्चन अपन देख लेते हैं। इसमें दिया है एक सौ चौवालीस, एक सौ छप्पन, एक सौ अड़सठ, एक सौ अस्सी और उसका डॉश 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 देके तीन सौ साठ तक के, कितना तीन सौ साठ। अब आप बताइए, कभी एग्जाम्पल में ऐसे दे दिया तो आप क्या बोलेंगे कि आंकड़ों की संख्या बटा आंकड़ों का योग? आपको तो पता ही नहीं है बीच में कितना संख्या है। तो इसीलिए क्या करेंगे, इसमें कुछ सूत्र नहीं है, बस इसको देखना है दोनों को, समझे। अंतर सामान देखने के लिए क्या है, तो देखिए इन दोनों को माइनस कर देते हैं। अंतर देखेंगे तो मैं एकदम ही बेसिक बता रहा हूँ, इन दोनों को माइनस करेंगे तो क्या होगा, एक सौ छप्पन माइनस एक सौ चौवालीस, एक सौ छप्पन और एक सौ चौवालीस को माइनस कर देंगे तो कितना आएगा, बारह।
बारह आ गया। फिर इसको देखिए एक सौ छप्पन में बारह जोड़ेंगे तो एक सौ अड़सठ, एक सौ अड़सठ में बारह जोड़ेंगे तो एक सौ अस्सी। बस अब देख लीजिए इसमें समान अंतर है, तो समान अंतर है तो वही सूत्र लगा देते ना सर हम, कौन सा आप जो बताए हैं वो अंतिम संख्या प्लस प्रथम संख्या, ठीक है, अंतिम संख्या प्लस प्रथम संख्या और बटा दो, अंतिम संख्या प्रथम संख्या बटा दो। तो अब इसका बन जाता है अंतिम संख्या तीन सौ साठ प्लस प्रथम संख्या एक सौ चौवालीस, दोनों को जोड़ दिए तो ये हो गया पाँच सौ चार। तो पाँच सौ चार को अपन क्या करेंगे, दो से भाग दे देंगे। पाँच सौ चार को क्या करेंगे, दो से भाग दे देंगे तो ये जाएगा पच्चीस और ये दो, दो सौ बावन आएगा आंसर, ठीक है, दो सौ बावन आएगा। एकदम ही ईजी है कि नहीं फ्रेंड्स, एकदम ही ईजी है, सबसे बनेगा, ये सबसे बन जाएगा। इसमें बस एक सूत्र आपको याद रखना है, बस अंतर समान होना चाहिए, और अंतर समान होने के कंडीशन में क्या है, अंतिम संख्या प्रथम प्लस प्रथम संख्या बटा दो, ठीक है। अब आते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन, जितना एग्जांपल बताऊंगा उतना आपको समझ में आएगा। यह औसत का पहला वीडियो है, पूरा वीडियो औसत का बताऊंगा मैं, इस हफ्ते के अंदर औसत को खत्म करूंगा, ठीक है। अब आते हैं, अब इसमें दे दिया मान लीजिए एक सौ तीस, एक सौ तीस, एक सौ पैंतालीस, एक सौ साठ, ठीक है, एक सौ पैंतालीस है ये, एक सौ साठ, डैश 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 करके नौ सौ दे दिया, डैश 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 करके नौ सौ दे दिया। तो आप बोलेंगे सर ये इसमें पहले क्या देखना है, अरे सर तो बताए थे पहले क्या देखना है, तो सर बोले पहले अंतर देखना है, तो चलो अंतर देखते हैं। ये पैंतालीस और इसमें कितना हो गया, पंद्रह हो गया अंतर, फिर इसमें पंद्रह अंतर हो गया, तो सभी में डैश डैश दिया तो समान अंतर है, मतलब तो समान अंतर है तो सर बोल दिए थे कि अंतिम संख्या को, ये अंतिम संख्या है उसको पहले संख्या से घटा देना, पहले संख्या से क्या है घटा देना और दो से ए सॉरी जोड़ देना, अंतिम संख्या को पहले संख्या से जोड़ देना और दो से भाग दे देना, अंतिम संख्या को पहले संख्या से जोड़ देना और दो से भाग देना, तो ये हो गया एक हज़ार तीस, एक हज़ार तीस को दो से भाग देंगे तो ये हो गया पाँच और ये पंद्रह, कितना आ जाएगा आंसर पाँच सौ पंद्रह। एकदम ही सिंपल trick है कि नहीं दोस्त, एकदम ही सिंपल trick है, किसी से भी बन जाएगा। तो चलिए अब अब मैं थोड़ा इसके कुछ डिफरेंट क्वेश्चन करवाता हूँ आपको। अगर आपको एग्जाम में बोल दिया कि दस के, मान लीजिए दो के पांच पहाड़ा तक के बोल दिया, वो तो सम विषम आ जाएगा, समझ जाइए, दस के बोल दिया, चलिए दस के, तो इसका तीस और क्वेश्चन देखते हैं अपन। दस के प्रथम पांच गुणज का औसत, अगर ऐसे क्वेश्चन दे दिया घुमा के आपको, तो आप क्या करेंगे, कुछ नहीं करना है। इसमें दस के प्रथम पांच गुणज बोला है, मतलब दस का पहाड़ा पांच बार पढ़ लीजिए, दस से कम दस, दस दूनी बीस, दस तीन तीस, दस तो चालीस और दस पंचे पचास। तो इसमें क्या करना है अपने को, कुछ नहीं करना है। अंतिम संख्या यानी इसमें पहले तो दस ही आएगा, दस, ठीक है। और गुणज बोला है यहाँ पर, जितना भी यहाँ एक हजार भी गुणज बोलता है ना फ्रेंड, तो उसको कुछ नहीं करना, बस दस के साथ पांच का गुणा कर दो, ये पचास अंतिम संख्या हो गया। तो सर तो बताए थे कि अंतिम संख्या प्लस प्रथम संख्या बटा दो, ये औसत निकल जाएगा। तो साठ बटा दो आ गया तीस, यही आंसर है फ्रेंड, तीस आ गया, यही आंसर है। आप करके देख सकते हैं, इसको सबको जोड़ के देखना ना, बीस तीस चालीस पचास को, यही आएगा आंसर, तीस ही आएगा, ठीक है। तो अब इसमें कुछ थोड़ा सा और लेवल आगे बढ़ाता हूं मैं, थोड़ा सा और, जितना एग्जाम्पल बताऊंगा उतना आपको अच्छा लगेगा, ठीक है। तो अब एक और थोड़ा सा एग्जाम्पल बढ़ाता हूं मैं। दस के अठारहवें गुणज से चालीस के चालीसवें गुणज तक, ठीक है। तो दस के अठारहवें गुणज से चालीसवें गुणज तक एक औसत ज्ञात करना है, तो चलिए देखते हैं। फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आ रहा होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और लाइक जरूर कीजिएगा। लाइक से क्या है कि मोटिवेशन मिलता है और वीडियो बनाने के लिए, ठीक है फ्रेंड्स। ये ये है क्वेश्चन दसवें दस, दस के अठारहवें, दस के क्या है अठारहवें गुणज, दस के अठारहवें गुणज से चालीसवें गुणज तक के, चालीसवें गुणज गुणज तक का औसत बताइए, औसत। तो चलिए ठीक है, अपन बताते हैं ना भैया, काहे के लिए डर रहे आप? बोल रहे हो कि सर ये तो थोड़ा कठिन हो गया क्वेश्चन तो देख के। अरे कोई कठिन नहीं है, बस वही सिंपल लगाना है। देखिए दस के अठारहवें गुणज बोला है, मतलब प्रथम संख्या अठारह एक सौ अस्सी हो जाएगा, तो दस का प्रथम संख्या कितना होगा, दस गुणा अठारह, एक सौ अस्सी प्रथम संख्या हो गया। प्रथम संख्या भैया एक सौ अस्सी हो गया प्रथम संख्या, ठीक है। अब दूसरा संख्या बोल रहा है अंतिम संख्या, तो अंतिम संख्या गुणज से चालीसवें गुणज तक, तो गुणज का गुणा कर देते हैं, तो दस का गुणा अपन किसके साथ कर दिए, चालीस के साथ कर दिए, तो ये हो गया चार सौ भैया। अब इन दोनों को मैं सूत्र बताया था, अंतिम संख्या प्लस प्रथम संख्या बटा दो, तो अपन क्या करते हैं, अंतिम संख्या चार सौ प्लस प्रथम संख्या एक सौ अस्सी बटा दो, आपका औसत निकल जाएगा। तो ये हो गया पाँच सौ अस्सी और पाँच सौ अस्सी बटा दो कर दिए, तो ये हो गया दो दूनी चार, यह हासिल आ गया एक नौ जीरो, तो दो सौ नब्बे, ये हो गया आपका कंप्लीट। तो इसी टाइप का क्वेश्चन फ्रेंड्स, इसी टाइप का क्वेश्चन आपको देखने मिलेंगे। इसका और लेवल में बताऊंगा कि सम संख्या या बड़ी संख्या कौन सी है, छोटी संख्या कौन सी है, फिर ऐसे करके ना बहुत सारे औसत के क्वेश्चन बनाऊंगा। तो ये मेरा पहला वीडियो है, अगर मेरा वीडियो पसंद आया होगा फ्रेंड्स तो इसको जरूर शेयर कीजिएगा। हाँ एक चीज़ और बता देता हूँ आपको कि पढ़ाई में हमेशा किसी न किसी की हेल्प कीजिए, उससे क्या होगा कि आपकी भी पढ़ाई स्ट्रांग होगी। ये कभी मत सोचिएगा कि मैं उसको बता दूंगा तो वो आगे बढ़ जाएगा, पद तो आपको एक ही लेना है ना, पद आपको क्या लेना है, जो सब इंस्पेक्टर 975 सब इंस्पेक्टर में क्या है पद है, उसमें तो एक ही लेना है ना, दो तो ले नहीं सकते, एक लेना है। तो सब इंस्पेक्टर लोग सुन लीजिए, आप फ्यूचर के सब इंस्पेक्टर हैं, तो इसी तरीके से गणित आएगा आपका, मैंने बताया भी है। ठीक है फ्रेंड्स, जीके भी के भी क्वेश्चन बताया, सॉल्वर पेपर भी कराया, डिस्क्रिप्शन लिंक में दे दिया है। तो मेरा वीडियो पसंद आया होगा तो धन्यवाद, थैंक यू वॉच करने के लिए। वीडियो को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद फ्रेंड्स।